नमस्कार, bihar samvaddata देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी। क्या आपने अब तक सुना है कि किसी प्रधानमंत्री को आम लोगों के बीच उनकी समस्या सुनते हुए? आपको बता दें, ओडिशा के बालासोर जिले में शुक्रवार की शाम रेल हादसे में अब तक दो सौ साठ लोगों की मौत हो चुकी है। हादसे में करीब एक हज़ार लोग घायल हुए हैं। घायलों में से कई लोगों की हालत गंभीर है। आपको बता दें, इन्हीं घायलों को देखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद जाकर इन इनसे बातचीत की और इनकी हालत के बारे में जानकारी ली। साथ ही उन्होंने कहा कि दोषियों को सजा मिलेगी। देखिए क्या कुछ कह रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
कल शाम को एक भयंकर हादसा हुआ। असह्य वेदना मैं अनुभव कर रहा हूं और अनेक राज्यों के नागरिक इस यात्रा में कुछ न कुछ उन्होंने गंवाया है। जिन लोगों ने अपना जीवन खोया है, ये बहुत बड़ा दर्दनाक और वेदना से भी परे मन को विचलित करने वाला, जिन परिवारजनों को इंजरी हुई है उनके लिए भी सरकार उनके उत्तम स्वास्थ्य के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी। जो परिजन हमने खोए हैं वो तो वापस नहीं ले पाएंगे, लेकिन सरकार उनके दुख में, उन परिजनों के दुख में उनके साथ है। सरकार के लिए ये घटना अत्यंत गंभीर है। हर प्रकार की जांच के निर्देश दिए गए हैं और जो भी दोषी पाया जाएगा उसको सख्त से सख्त सजा हो, उसे बख्शा नहीं जाएगा।
तो आपने देखा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद घायलों से मिलने गए और साथ ही मृतकों के परिजनों से भी मिले। साथ ही उन्होंने दोषियों को सजा दिलाने की भी बात कही। खैर, आपकी इस वीडियो पे क्या राय है कि कोई और प्रधानमंत्री होते तो क्या इस तरह से मुलाकात करने जाते? ऐसी तमाम राय हमारे comment बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।